दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम घर बैठे ही जो सुकन्या समृद्धि अकाउंट है उसमें किस तरह से जो है पैसे डिपॉजिट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा कि किस तरह से हम जो है सुकन्या समृद्धि खाते में पैसे जमा कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो में बताए हुए प्रोसीजर को फॉलो करते हुए आप भी अपने मोबाइल फोन के द्वारा घर बैठे ही अपने सुकन्या समृद्धि खाते में जो है ईजिली पैसे ट्रांसफर करें। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। घर बैठे पोस्ट ऑफिस की सेविंग स्कीम में पैसे ट्रांसफर करने के लिए आपके पास जो है एक पोस्ट ऑफिस का ही अकाउंट होता है, IPPB यानी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। ये इसमें आपका जो है खाता होना चाहिए। IPPB account के द्वारा ही हम पोस्ट ऑफिस की सेविंग स्कीम में जो है घर बैठे ही अपने मोबाइल के द्वारा ही पैसे जो है ट्रांसफर कर सकते हैं। कोई भी चाहे पोस्ट ऑफिस की सेविंग स्कीम हो, उसमें आप इजीली जो है IPPB account के द्वारा जो है पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं सुकन्या समृद्धि खाते में जो पैसे ट्रांसफर करने का प्रोसीजर बताऊंगा, वो भी मैं IPPB account के द्वारा ही जो है प्रोसीजर बताऊंगा कि इसके द्वारा हम कैसे जो है पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपकी भी पोस्ट ऑफिस में कोई भी सेविंग स्कीम है तो आप सबसे पहले पोस्ट ऑफिस में जाके अपना इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में अकाउंट खुलवाएं, वह घर बैठे ही पोस्ट ऑफिस की किसी भी सेविंग स्कीम में जो है आसानी से पैसे ट्रांसफर करें। तो इसके लिए आपको सबसे पहले जो आपने अपने फ़ोन में IPPB की ऐप को जो इंस्टॉल कर रखी है, सबसे पहले आपको उस ऐप को ओपन कर लेना है। इस तो जैसे ही आप ऐप को ओपन करोगे, और ऐप का जो इंटरफेस है इस तरह से आपके सामने शो कर देगा। इसको आपको अलाउ कर देना है और अलाउ करने के बाद जो एम पिन आपने सेट कर रखा है तो आपको जो है एम पिन डाल के सबसे पहले इसमें IPPB की जो ऐप है इसमें लॉगिन हो जाना है। तो थोड़ा सा लोडिंग होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है और जैसे ही आपकी ऐप खुलेगी, ऐप का इंटरफेस इस तरह से आपकी ऐप का जो है इंटरफेस जो है खुल के आपके सामने शो हो जाएगा। इसके द्वारा आप IPPB app के द्वारा और भी बहुत कुछ कार्य कर सकते हो, परंतु पैसे ट्रांसफर करने के लिए आपको जो माई सर्विस का ऑप्शन है उसमें एक ऑप्शन मिलेगा पोस्ट ऑफिस का, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो कि इन इन स्कीमों में आप जो है ईजिली IPPB app के द्वारा जो है पैसे ट्रांसफर कर सकते हो। तो यहाँ पर पोस्ट ऑफिस की कई सेविंग स्कीम है। अभी हमारे को सुकन्या समृद्धि में पैसे ट्रांसफर करने हैं, तो आप देख सकते हो सुकन्या समृद्धि अकाउंट का जो ऑप्शन है जहां पर मैंने एरो मार्क कर रखा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो है यहाँ पर आपको क्या करना है कि SSA account number यानी सुकन्या समृद्धि का अकाउंट नंबर और DOP customer ID और उसकी जो है कस्टमर आईडी, ये दोनों चीज़ आपको जो है यहाँ पर इंटर कर देना है। अभी ये दोनों चीज़ आपको जो आपकी सुकन्या समृद्धि की पासबुक है वहाँ पर मिल जाएगी। ये जैसे ही आप इंटर करोगे इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। इसमें आप को लिखा हुआ है कि आप इसमें मिनिमम मैक्सिमम आप कितने रुपए डिपॉजिट कर सकते हो और इसमें आपने इस ऐप का यूज करके अभी तक कितने रुपए जो है डिपॉजिट किए हैं, पूरा का पूरा इसमें जो है लिखा हुआ मिल जाएगा। अभी जितने भी आपको इसके द्वारा पैसे ट्रांसफर करने हैं, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, वो यहाँ पर डिपॉजिट अमाउंट में आपको फिलअप कर देना है। जितने रुपए आप इसमें डिपॉजिट करने हो वो डिपॉजिट अमाउंट में आपको फिलअप कर देना है। चाहे हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, जितने रुपए जो है डिपॉजिट करना चाह रहे हो वो मैं यहाँ पर इस ऐप में जो है फिलअप कर देता हूँ।
और जो नीचे जो कन्फर्म का ऑप्शन है यहाँ पर कर देना है। फिर एक बारी आपके सामने कंफर्मेशन शो कर देगा, इसके बाद में आपको कंफर्म कर देना है। तो जैसे ही मैं दोस्तों इसको कंफर्म करूंगा, कंफर्म करते ही जो आपने इस अकाउंट में जो आपने मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड करवा रखा है उसके ऊपर एक सिक्स डिजिट की जो है ओटीपी चली जाएगी। तो वहाँ से आपको ओटीपी, यहाँ पर जो ओटीपी के बॉक्स बने हुए हैं, ओटीपी, वो ओटीपी आपको डाल देनी है और ओटीपी डालने के बाद आपको इस पेज को सबमिट कर देना है। तो मेरे पास जो ओटीपी आई है मैं ओटीपी देख के उस ओटीपी को यहाँ पर जो है फिलअप कर देता हूँ। डाल के इसको कंफर्म किया, इस तरह से पेमेंट सक्सेसफुल का मैसेज आ गया। तो दोस्तों इस तरह से आप घर बैठे ही अपने मोबाइल के द्वारा जो है बड़ी ही आसानी से सुकन्या समृद्धि या पोस्ट ऑफिस की किसी भी सेविंग स्कीम में जो है आसानी से पैसे ट्रांसफर कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको भी पैसे ट्रांसफर करने में किसी भी प्रकार की कोई भी क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, मैं जितनी हो सके आपकी पूरी हेल्प करूंगा। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद, thank you. दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.